कि नमस्कार दोस्तों पूजा डिजाइन से श्टिचिंग में आपका स्वागत है आज मैं आपको ब्लाउज की स्लीव डिजाइन का वीडियो आपके साथ शेयर करने वाली हूं यह देखिए यह स्लीव डिजाइन है एल्बो तक मैंने स्लीव बनाई है ले इसका यूज करके इस तरीके से पूरी स्लीव के डिजाइन मैंने रेडि की हुई है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते है यह देखिए normal स्लीव के ही डिजाइन करते है वो मैंने कर लिए तो मेंने ले इन अकीश की टोटल लमबाई होगी तया रेडि होगी 10 इंच मैंने इसको 9 इंच पट्टी लगाते हैं वह मैंने बना लिए इस तरीके से आप ही देखिए हमें क्या करना है फ्यूजिंग पेपर लिया है मैंने यह देखिए तो इस पर क्या करना है यहां से हमें दो दो इंच पर निशान लगाना है इस तरीके से यह देखिए यह डबल फोल्ड में है मेरा यह देखिए यहां से यह हमारा जॉइंट है यह क्या करना है हमें यहां से एक लीफ की सेब बना लेनी है यह ऐसे तो फिर मैं इसी को इस पर काट दूँगी जो हमने ड्रो किया है पैटन उस पर यह इसकी जो लंबाई चोड़ाई है आप अपने अकोडिंग ले सकते हैं मैंने यह साड़े तीन इंच के लगबग लिए यह देखिए यह इस तरीके से आप छोटी बड़ी कैसे भी ले सकते हैं अब मैं इसको गॉल्वन कलर के कपड़े पर इसको प्रेस से एक बार अच्छे से पेस्ट कर लूँगी तो मैं पेस्ट करके फिर आपको दिखाती हूं यह देखिए मैंने इसको इस पर इस पर चिपका लिया है अब हमें इसको इसी सेफ में ऐसे काट देना है कि देखिए यह हमने काट लिया है अब मैं इस पर यह देखिए मैंने इस पर यह रानी कलर की लेश ली हुई है मैं इसको इसके चारो तरख अटेज कर लेती हूं तो मैं इसको यहां से मैं इसको इस्टार्ट करती हूं यह देखिए और यह इसके सेफ में हम इसको गुमाते जाएंगे और लगाते जाएंगे जाएंगे कर दो कि को नौक पर रखते हुए अब यह लीफ की सेफ में हम इसको ऐसे मोड लेंगे और फ्रीज पर कि एक हल्की सी डाट दलेगी आपर और उसके बाद यह सेफ में कनवर्ट हो जाएगी यह देखिए कर दो कर दो कर दो कर दो को कर दो कर दो है कि है कि मैं इसको अगी लेकि और फिर कट करूं वी यह देखिए एक्स्ट्रा को मैंने कट कर दिया है कि यह मेरी लेस इसमें कोई दागावागा नहीं निकलता अगर आपके ऐसी कोई लेस इसमें दागावागा निकलता हो तो आप उसको अंदर के साइड फोल्ड कर लें देखिए यह इसे एक लिफ बनका रडी हो गई है और मैंने कह क्या है यह देखिए मैंने फ्रिल बनाए है 3 मैं यह मैंने कपड़ा काटा था और इसको डबल फोल्ड में इस तरीके से करके और फ्रिल रेडी की हुई है यह फ्रिल मैंने मेरे ब्लाउज की डिजान में मेरे जो इससे पहले वाला वीडियो था उसमें मैंने बताईए अगर आपको फ्रिल बनाना नहीं आता तो आप उस पर जाके सीख सकते हं तो यह मारी डेड इंच की फृल तयार हो गयी इसको डबल फोल्ड यह कर रहा है मैंने यह देखिए अब हमें क्या करना है यह मैंने ब्लाउज लिया है ब्लाउज में देखिए इसको सीधी साइट से फोल्ड कर लिया है इस तरीके से नाखुन से इसको प्रैस कर लें और यहां पर चौक से एक निशान बना लें सेंटर में बिल्कुल सेंटर ले लें इसका यह देखिए यह मैं इसका सेंटर ले लिया, सैंटर पे हमें ऊपर से ज हम इसको ब्लाउज में जोेंट करेंगे, वहाँ से मैंने दो इंच पर निशान लगा लिया, दोंच हमें छोड़ देना है, ये देखिए, छोडने के बाद ये लीव बनाईये उसका बिल्कुल सेंटर, इस तरीके से या तो आप इसको मोड के ऐसे करके और ये सेंटर से सेंटर इसका मैच कर ले ये देखिए और मैं इस पर दो पिल अटेच कर दूँगी ताकि ये एक जगे रहे ये देखिए अब इस पर मैं चारो तरफ सिलाई लगा लूँगी ताकि दासर आप लूँगी एक मैंने यह देखिया मैं इसकी पिन अटा लूँगी और पिन अटाने के बाद यह जो नीचे अंदर के साड़ यह लेज से यहां पर मैं किनारी किनारी पर एक सिलाई लगा दूँग ताकि बिल्कुल अच्छे से बैठ जाए यह देखिए यह पेच हमारा लगकेस पर रैडी हो गया है अच्छा दागा उसको मैं कट कर देती हूं देखिए यह एक पामपुम मारी भार निकली हुए तो मैं इसको भी काट देती हूं ताकि अच्छे से फिनिसिंग से दिखाई देए के की सीदुश्का देखिए अब यह देखिए यह मैं इसमें यह मारा जो पिए में अटने इसमें फ्रील अटेच कर दे हूं फ्रिल मैं इस तरी किसे अटेज करूँग जाएं पट्टी के नीचे जे अफय का प्ड़ा उटा है ये मैं पट्टी के अंदर देने वाली हूates्म क influential देख्टेश को आभ दोतले निया किसे तरी के से मैं इसको ठीच करते यह देखिए यह मैने पट्टिन की रखें पट्टी है उस तरीके से रखें लेंगे यह पट्टी पूरी स्लीव के बरावबर है अब यह है और फ्रिल को देखिए इस तरीके से निलूंगी अब आप देखिए पहले मैं इस फ्रिल को यहां पर रख लेती हूँ कि सब इसी तरीके से अटेश नहीं करते बहुत कम लोग आप कैसे बताएंगे कि हमें पट्टी को किस तरीके से अटेश करना है यह बहुत अच्छा तरीका है और यह इस स्किन पर भी है हमारा कपड़ा बिल्कुल नहीं चुपता और बहुत अच्छा रहता है यह देखिए और मैं इस पट्टी को यहां पर ऐसे यहां तक आगे तक अटेश कर लूँगी पट्टी हमारी की लेन फुल है अब देखिए और यह फ्रिल को कर दो कर दो कर दो कि अच्छा कर दो कि यहां रहा है कि और जो पहले यह फ्रिल की सिलाई है यह वाली यह अंदर की साइड दब जानी चीए इस बात का को द्यान का रखना है यह हमें भार की साइड बिल्कुल भी ने रखनी है क्योंकि वह दिखेगी नहीं तो बद्दी लगेगी पूरी सिलाय को कवर करके ही हमें फ्रिल को अटेज करना है यह देखिए मैंने पूरी जो पट्टी से थोड़ा सा आगे इसको निकाला हुआ है यह देखिए यह मारी पट्टी से आगे अब हमें इसको देखिए ऐसे यह गुमाएंगे अंदर की साड इसको पल्टेंगे तो फिरल हमारे आसे आ जाएगी और इसका यह जो कपड़ा एक्स्ट्रा इसके नीचे बिल्कुल दब जायागा यह देखिए बिल्कुल कितनी अच् मैं उसको भी काट देती हूं ताकि और भी कम हो जाए यह देखिए जितना मैंने स्लाइमे एक्टर लिया है उसको थोड़ा थोड़ा से यहां से ट्रिम कर देंगे अलका-अलका सा यह देखिए यह आसानी से ऐसे हमारी यह फोल्ड हो जाए अब यह पट्टी को हमें अंदर की साइड फोल्ड करना है और इसका किनारी की सिलाई लगानी है यह देखिए पट्टी को मैं ऐसे फोल्ड कर दूँगी इस तरीके से यह हमारी दर किनारी की सिलाईस पर आ जाएगी नीचे की पट्टी को ध्यान रखें कि वह मारी फोल्ड ना हो जाए दोनों साइट देखते हुए कि की पाएपड़ दोना हो जाएब को यह कि अबस्टी कि क्वाबड़। आएब यह कि यह मारी बट्टी की सिलाईस के वह मारी रखश़ से ुए कि देखिए ऐसे लगा लिए अब आम इस पर तुर्पाई आराम से कर लेंगे और इसमें अंदर के साइड पूरी हमारी कवर होगे कहीं भी हमारी दिखाई नहीं देरी अब मैं इस पर यह लगाऊंगी जो मैंने यहां लगाई हुई यह देखिए इसको लगवग इतनी लेंद्धों में काट लेती हुँ अब हमें कि यह लेज की किनारी वाली साइड इदा रखनी है और इस पर ऐसे इसको अटेज करना है कि अ कि अ कि अ कि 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 कि